जब सेट पे मैं फर्स्ट टाइम उनके साथ शूट करने गई थी तो उनका नाम सुन के मैं बहुत डर गई थी कि मैं कैसे करूँगी, इतना बड़ा स्टार है। जब मैं गई उन्होंने बहुत कंफर्टेबल किया, कुछ प्रॉब्लम नहीं हुई, मुझे लगा नहीं कि मैं फ़र्स्ट टाइम शूट कर रही हूँ उनके साथ। तो वो जैसे दिखते हैं वो वैसे ही हैं। उनकी मूवी जब भी आती है धमाल मचाती है और, और हमेशा अल, अलग कॉन्सेप्ट पे होती है। ये सबसे हटके मूवी है। जब आप जब मूवी आएगी आप लोग देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि बहुत ही बेहतरीन मूवी बनी है।
मैम अब बात कर लेते हैं, आपकी एक फिल्म आ रही है कल ही, I think trailer release होने वाला है, हालांकि मैं इंटरव्यू थोड़ा दिन के बाद अपलोड होगा, एक दिन के बाद होगा। Raja Ki Aayegi Baraat, khesari lal ydav के साथ, क्या कहना चाहेंगे?
आ, उनके बारे में तो सबको पता है वो कितने अच्छे हैं, बहुत ही बेहतर बेहतरीन डांसर है, बेहतरीन बॉडी बनाई है उन्हीं ने उन्होंने, और एक्टिंग भी बहुत अच्छी है। तो हाँ, सिंगिंग <laughs> सिंगिंग बहुत ही अच्छे सिंगर है और बहुत अच्छे नेचर के हैं।
सिंगिंग,
जब सेट पे मैं फर्स्ट टाइम उनके साथ शूट करने गई थी तो उनका नाम सुन के मैं बहुत डर गई थी कि मैं कैसे करूँगी, इतना बड़ा स्टार है। जब मैं गई उन्होंने बहुत कंफर्टेबल किया, कुछ प्रॉब्लम नहीं हुई, मुझे लगा नहीं कि मैं फ़र्स्ट टाइम शूट कर रही हूँ उनके साथ। तो वो जैसे दिखते हैं वो वैसे ही हैं, ऐसा नहीं है कि अभी कुछ है बाद में कुछ है, वैसा नहीं है। जो बोलते हैं जो दिखते हैं वो सच में वही है, उनका डबल साइड नहीं है।
कहीं ना स्टार का स्टारडम नहीं दिखता है उनके साथ, मतलब हाँ
बिल्कुल स्टारडम बिल्कुल नहीं दिखता है सेट पे, बिल्कुल भी नहीं दिखता है, ये बात तो है।
तो कहीं ना कहीं जो सपोर्टिव जो काम होता है, खेसारी भैया हमेशा सपोर्ट करते हैं, नए नए एक्टर्स काफ़ी ज़्यादा उनके साथ काम करते हैं। और आपने दो फिल्में की है, मंटुआ की नानी को भी।
दो सॉन्ग भी उन्होंने दिया था मुझे, रेड लिपस्टिक का देखा गाड़ी मत।
हाँ वो वो मैं वो तो मैं चर्चा ही करना, रेड लिपस्टिक याद है क्या कुछ लिरिक्स?
आ, नहीं मैं गंदा गाती इसलिए नहीं गाऊंगी।
क्या बात कर रहे हैं यार मैडम? हाँ?
नहीं मतलब याद है बट मैं गाऊंगी नहीं, मैं अच्छा नहीं गाती।
तो सिंग यहाँ पे कौन सा ऑडिशन हो रहा है आपकी?
नहीं प्लीज़।
ठीक है चलिए कोई बात। फिल्म फिल्म में जो दो एक्टर्स नजर आ रही हैं राजा की आई, तो क्या कहना चाहेंगे फिल्म के बारे में, क्या कहना चाहेंगे, कैसी फिल्म बनी है, किस तरीके का स्टाइल में है? क्योंकि Raja Ki Aayegi Baraat सिंपल से दिखने से टाइटल से लग रहा है कि पारिवारिक फिल्म है, जिस तरीके से Raja Ki Aayegi Baraat rani chatterjee को लेकर बनाई गई थी पहली फिल्म रानी, तो उसको आप कैसे कंबाइन करते हो आप?
आ, ये आप सबसे पहले तो लाल बाबू पंडित का नाम ले लेती हूँ, लाल बाबू पंडित सर का, कि उनकी मूवी जब भी आती है धमाल मचाती है और, और हमेशा अल, अलग कॉन्सेप्ट पे होती है। ये सबसे हटके मूवी है। जब आप जब मूवी आएगी आप लोग देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि बहुत ही बेहतरीन मूवी बनी है और वो हमेशा अच्छी मूवी बनाते हैं।
ये तो सिंपल सी बात हुई कि ये लाल बाबू पंडित, वो तो सिंपल सी बात है, कुली नंबर वन तो पहले ही हिट उन्होंने कर दे चुके हैं।
वही तो, उनकी जितनी फिल्में देखें वो बहुत बेहतरीन फिल्में बनाते हैं।
तो और कौन कौन से आने वाले प्रोजेक्ट है उसी के बारे में बताइए।
अभी फर्स्ट तो है शादी हो तो ऐसी, दूसरा है राजा, यस नहीं <laughs> मेरी नहीं, मतलब मूवी का टाइटल है।
आपकी? मुझे लगा शादी हो तो ऐसी, मुझे लगा आपकी अपने बात कर रहे हो।
नहीं, आ, पहली मूवी है शादी हो तो ऐसी, दूसरी है Raja Ki Aayegi Baraat, और तीसरी है रखिया लाज हमार यश जी के साथ, और चौथी है कल्लू जी के साथ धीरे धीरे दुल्हा धीरे धीरे चला ससुरारी गलिया, एंड ये पांचवी फिल्म है मेरी प्रमोद जी के साथ अटूट रिश्ता।
मतलब कहीं ना कहीं भूचाल एकदम ठीक है, है ना। चलिए thank you madam.
Thank you so much.
ठीक हो गया।